शू एक ऐसा कैटेगरी है जो सालों भर आपको प्रॉफिट देने वाला ये बिजनेस बनता है। क्योंकि गांव हो या शहर हो, कुछ भी हो, जूते चप्पल लोग सालों भर पहनते हैं। ये इस कैटेगरी का सबसे बड़ा बेनिफिट है। आज की इस वीडियो में मैं आपको जिस ब्रांड के बारे में बताने वाला हूं वो है कैंपस। कैंपस एक ऐसा ब्रांड है जिसके बारे में आप सब जानते ही होंगे। बहुत सारे लोग आपने इनके वेरियस टाइप के जो शूज़ होते हैं आपने इनके यूज़ किए होंगे। सो, इसके बारे में बहुत ज़्यादा जानने की, कैंपस बेसिकली 2006 से इंडियन मार्केट में है और पिछले लगभग 15 से 18 साल के अंदर में ये पूरे इंडिया में एक ज़बरदस्त ब्रांड इन्होंने बना लिया है। इनकी जो ब्रांड वैल्यू है आप इस बात का अंदाज़ा इसी से लगा सकते हैं। इनके इंडिया में मोर देन थाउजेंड प्लस स्टोर हैं, जिसमें इनके एक्सक्लूसिव स्टोर भी हैं और काफ़ी सारे स्टोर ऐसे हैं जो कि शॉप के अंदर में होते हैं, जो कि मॉल्स के अंदर में होते हैं, जैसे विशाल मेगा मार्ट हो गया या वालमार्ट। तो वालमार्ट तो अपने इंडिया में नहीं है लेकिन बाहर है। तो इसी तरीके से मॉल्स में भी इन एक्सक्लूसिव showroom है और कुछ कंपनी के जो बड़े फॉर्मेट के showroom खोलते हैं उस टाइप के showroom भी कैंपस के हैं जो पूरे ऑल ओवर इंडिया में है। बावजूद कैंपस एक ऐसा ब्रांड है जिसके शू का जो डिमांड है वो काफ़ी ज़्यादा हाई रहता है। नतीजा ये है कि बहुत सारे जगहों पर अभी भी एक ऑप्शन है आपके लिए as a franchise store open करने का। सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूं कंपनी का ऑफिशियल वेबसाइट पर, चेक करते हैं हम लोग इनके ब्रांड से रिलेटेड जो भी शूज़ हैं वो, और तब बात करते हैं बिजनेस की। ये है कंपनी का ऑफिशियल वेबसाइट campus shoes dot com. यहाँ पर जब आप आएंगे तो आपको वेरियस टाइप के कैटेगरीज के शू दिखेंगे। सबसे पहले मेंस, वीमेन, किड्स, उसके बाद कलेक्शन, सेल्स एंड कॉर्पोरेट। ठीक है, चलिए हम लोग सीधा मेंस में ही एंटर करते हैं। काफ़ी सारे लोग आप में से यही होंगे। तो सबसे पहले अगर हम मेंस के शूज़ की बात करें तो इनके शू का प्राइजिंग और डिज़ाइनिंग दोनों चीज़ पे आप गौर कीजिएगा। डिज़ाइनिंग तो बहुत ही शानदार और ए वन क्वालिटी का होता है। अपार्ट फ्रॉम दैट इसका जो पहनने पर जो कंफर्ट है वो भी बहुत ही शानदार होता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। रनिंग शू में सबसे ज़्यादा लोग यूज़ करते हैं, स्कूल कॉलेज के बच्चे यूज़ करते हैं, ऑफिसेस वाले भी यूज़ करते हैं। अलग अलग टाइप का अगर इनका शू है तो आप शू का डिज़ाइन देख ही रहे हैं, कंफर्ट मैंने आपको बता ही दिया। बात करें प्राइजिंग की, प्राइजिंग के मामले में कैंपस बहुत ही जानदार ब्रांड है। कारण है कि इनका प्राइजिंग पॉकेट फ्रेंडली है, इकोनॉमिकल है, इसीलिए कैंपस जैसा शू पूरे गांव में भी आपको दिख जाएगा, शहर में तो दिखता ही दिखता है। सो कैंपस चल भी इसी वजह से रहा है क्योंकि इनका जो प्राइजिंग है वो काफ़ी ज़्यादा इकोनॉमिकल है, जो कि अफोर्डेबल है। गांव के लोग भी अफोर्ड कर पाते हैं, छोटे शहर के लोग भी अफोर्ड करते हैं, शहर वाले तो कर ही लेते हैं। खैर, तो आप देखिए हज़ार रुपये, आठ सौ उनचालीस, पंद्रह सौ, एक हज़ार, सोलह सौ, हज़ार, एक हज़ार, साढ़े आठ सौ। तो ये प्राइजिंग ऐसा प्राइजिंग नहीं है कि कोई अफोर्ड ही ना कर पाए। ये लेडीज़ का सेक्शन में हम हैं और आप देखिए शू कितना खूबसूरत है, काफ़ी ज़्यादा टिकाऊ तो होता ही है, इसमें दो राय नहीं है। बच्चों का भी एक बार हम लोग चेक कर लेते हैं। बच्चों वाले में भी अगर आप प्राइजिंग देखेंगे तो छः सौ, साढ़े सात सौ, आठ सौ, ये एक ऐसा प्राइजिंग है कि कोई भी पेरेंट अपने बच्चों के लिए लेना चाहेंगे। सो जूते चप्पल में तो कोई समस्या है ही नहीं। आपने डिज़ाइन, ब्रांड और प्राइजिंग तीनों चीज़ से आपने देखा होगा कि आप सहमत होंगे। अब ज़रा बात करते हैं बिज़नेस की। सबसे पहला, अगर आप इसका स्टोर ओपन करना चाहते हैं, फ्रेंचाइजी स्टोर ओपन करना चाहते हैं, तो किस टाइप का लोकेशन आपको देखना चाहिए। लोकेशन में सबसे पहले मैं बोलूँगा, अगर आपके एरिया में कोई शू मार्केट है तो आप उसको प्रेफरेंस दीजिए। अगर शू मार्केट नहीं है तो मेन मार्केट को प्रेफरेंस दीजिए। अगर वो भी नहीं है तो मॉल के अंदर में अगर कहीं स्पेस मिलता है तो आप उसको ओपन कीजिए। लोकेशन में आपको यही देखना है। नेक्स्ट बात करते हैं कितना इसमें आपको एरिया चाहिए होगा। इसके लिए एरिया आपको कम से कम 500 स्क्वायर फीट आपको चाहिए होगा और मैक्सिमम आपको 1000 से 1500 स्क्वायर फीट आपको एरिया चाहिए होगा। मॉल में अगर आप जाएंगे तो 500 स्क्वायर फीट तक का एरिया आपको ज़रूर मिल जाएगा। नेक्स्ट अगर हम बात कर लें कि क्या इसके लिए कंपनी की तरफ से आपको सपोर्ट मिलेगा, तो कंपनी आपको पूरा का पूरा इसमें आपको सपोर्ट देती है। जैसे सबसे पहले इसमें हो गया इंटीरियर, इंटीरियर के अलावा इसमें हो गया एक्सटीरियर, एक्सटीरियर के अलावा हो गया इसमें ट्रेनिंग, ट्रेनिंग के अलावा हो गया इसमें कंपनी जो भी प्रोडक्ट वगैरह देगी वो टाइमली आपको देगी। सब कुछ ए टू जेड कंपनी आपको करके देती है, सपोर्ट वगैरह करती है। मार्केटिंग का जहाँ तक बात है तो मार्केटिंग तो देखिए कंपनी सेंट्रल लेवल पे करती है, यानी कि जैसे टीवी पे मार्केटिंग हो गया, न्यूज़पेपर इधर उधर का मार्केटिंग, वो तो होगा ही होगा। और चूंकि कंपनी का ब्रांड इतना बड़ा है तो सिर्फ और सिर्फ गूगल माई बिजनेस पे भी रजिस्टर करने से आपका काम हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये हो गया कंपनी के एंड से सपोर्ट। नेक्स्ट अगर हम बात करें कि इस काम को स्टार्ट करने के लिए कितना इन्वेस्टमेंट लगेगा, यस, कितना पैसा खर्च करना पड़ेगा कैंपस का फ्रेंचाइजी लेने के लिए, तो चूंकि जिस तरीके का मैंने लोकेशन की बात करी है उस टाइप का लोकेशन आपको चुनने के लिए लोकेशन में एरिया दोनों, ये दोनों चीज़ को ध्यान में रख के अगर आप इन्वेस्टमेंट की बात करें प्लस जो कंपनी का अपना है, तो ये इन्वेस्टमेंट कम से कम थर्टी लाख प्लस जाएगा जी, उससे कम नहीं होने वाला, ये मैं पहले आपको बता दूं। बड़े लेवल का ये काम है तो कम से कम थर्टी लाख प्लस का इसमें इन्वेस्टमेंट जाएगा। इंटरेस्टिंग बात यह है कि अगर आपके पास इतना इन्वेस्टमेंट नहीं है तो भारत सरकार का एक स्कीम है, उसका नाम है C G T M S E scheme. आप इस स्कीम के तहत अप टू फाइव करोड़ तक का लोन ले सकते हैं किसी भी बिजनेस के लिए। इस स्कीम का सबसे बड़ा खासियत यह है कि इसमें आपको हंड्रेड परसेंट आपको सिक्योरिटी नहीं देना है। कितना देना है आपको? तो पंद्रह परसेंट से लेके पच्चीस परसेंट के बीच में सिक्योरिटी देना है। अगर आपका लोन अमाउंट मात्र तीस लाख रुपया है तो आपको सिक्योरिटी सिर्फ पंद्रह परसेंट देना होगा, ठीक है। ये फैसिलिटी सिर्फ और सिर्फ C G T M S E loan में ही है और किसी भी स्कीम में इस तरीके का फैसिलिटी आपको नहीं मिलेगा। C G T M S E में लोन का के लिए जब आप अप्लाई करने जाएंगे तो सबसे जो पहला डॉक्यूमेंट लगता है उसको हम लोग बोलते हैं प्रोजेक्ट रिपोर्ट। प्रोजेक्ट रिपोर्ट के अलावा इसमें हो गया उद्यम, उद्यम के अलावा इसमें हो गया ट्रेड लाइसेंस, ट्रेड लाइसेंस के अलावा इसमें हो गया शॉप एंड एस्टैब्लिशमेंट एक्ट में आपका रजिस्ट्रेशन। ये सारा डॉक्यूमेंटेशन का जो भी काम है इसके लिए आप वेबसाइट है उसको विजिट कीजिए my project report dot com. इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप डायरेक्ट वहां से भी देख सकते हैं या स्क्रीन पर जो आपको नंबर दिया जा रहा है आप सीधा वहां पे भी कॉल करके अपने डॉक्यूमेंटेशन बनवाइए और लोन के लिए अप्लाई करके इसका फ्रेंचाइजी आप ले सकते हैं। बात कर लेते हैं ज़रा इसमें प्रॉफिट मार्जिन कितना आएगा। चूँकि शू का ये बिज़नेस है और आप एक फ्रेंचाइजी के तौर पे काम कर रहे हैं तो आपको जो मार्जिन मिलेगा वो लगभग ट्वेंटी परसेंट के आसपास का मार्जिन जा सकता है, कम भी रहेगा, ठीक है ना। ट्वेंटी परसेंट हो गया, पंद्रह परसेंट हो गया, किसी में दस परसेंट, किसी में तीस परसेंट तक का भी मार्जिन इसमें आपको मिलेगा। तो एज ए फ्रेंचाइजी के तौर पे इस तरीके के मार्जिन के हिसाब से अगर मैं अर्निंग की बात करूं तो एक महीने का अर्निंग पाँच सौ स्क्वायर फीट का अगर आप अच्छे खासे जगह पे अगर आप शॉप ओपन कर रहे हैं तो आपकी जो एक महीने की अर्निंग होगी वो लगभग वन लाख प्लस का अर्निंग इसमें जा सकता है, बशर्ते कि आपका लोकेशन ठीक हो। इसीलिए अच्छे लोकेशन पर ही आप अपना स्टोर ओपन करें, ठीक है। अब बात करते हैं हम फ्रेंचाइजी कैसे अप्लाई करेंगे, how to apply. Franchise apply करने के लिए कंपनी के ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है आपको। इसके बाद सबसे नीचे आना है। नीचे जब आप आएंगे तो यहाँ पर आपको गेट इन टच का एक सेक्शन मिल जाएगा। गेट इन टच का सेक्शन मिल जाएगा। आप सीधा यहाँ पे भी एनी अदर इंक्वायरीज वाले पे आप कॉल वगैरह करके या इस वाले ईमेल पर आप ईमेल कर सकते हैं, या नहीं तो आप सीधा कॉन्टैक्टस वाले सेक्शन में आके जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे भी इसी यही चीज़ आपको मिल जाएगा। इसके अलावा एक इंक्वायरी फॉर्म रहेगा, तो आप इंक्वायरी फॉर्म भर के यहाँ पे मैसेज में आप टाइप कर दीजिएगा इंक्वायरी फॉर फ्रेंचाइजी और जो भी एरिया है वो सारी चीज़ें करके आप सेंड कर दीजिएगा। अगर आप मेल और ये फॉर्म भर के आप करेंगे तो आपको दो से तीन दिन वेट करना होगा। अगर आप इंस्टेंट ही बातचीत करना चाहते हैं तो एनी अदर क्वेरीज वाले नंबर पे आप सीधा कॉल कीजिएगा, ठीक है ना। इस वाले नंबर पे आप कॉल करेंगे, इंस्टेंट कंपनी आपसे बातचीत कर लेगी। सो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, take care, bye bye.